Hello students, engineers career point में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं जितेंद्र त्यागी। जैसा कि आप सभी जानते हैं, पंजाब में P S P C L, ठीक है, Punjab state power corporation limited ने जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी निकाली है काफ़ी बड़ी मात्रा में। ओके, तो उसके लिए बच्चों ने तैयारी स्टार्ट कर दी है। और आपका जो Engineers Career Point का <laughs> चंडीगढ़ सेंटर है, वहाँ पे ऑफलाइन क्लासेस इसके लिए स्टार्ट हो चुकी हैं। आप ज्वाइन कर सकते हैं मंडे से, ठीक है। पूरा प्लान हमारा मंडे से है। और इसमें अगर बच्चा ऑनलाइन ज्वाइन करना चाहता है ऑनलाइन भी कर सकता है, ऑफलाइन ज्वाइन करना चाहता है ऑफलाइन भी कर सकता है, ठीक है। क्या डिफरेंस है? ऑफलाइन अगर आप क्लास अटेंड करते हैं तो आप चंडीगढ़ में सेक्टर चौंतीस में Engineers Career Point का ऑफिस है, वहाँ पे सुबह ग्यारह बजे से बैच स्टार्ट हो रहा है। और बेसिक इलेक्ट्रिकल जो है आपका पहले वो स्टार्ट होगा सब्जेक्ट। और पेपर का जो लेवल है बहुत ज़्यादा टफ नहीं होता, आप अगर सही तरीके से पढ़ेंगे तो ईजिली इस एग्ज़ाम को क्रैक किया जा सकता है, लेकिन आपको थोड़ा प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, ठीक है। जो बच्चे दूर रहते हैं चंडीगढ़ से काफ़ी और चंडीगढ़ नहीं आ सकते, तो ऐसे स्टूडेंट्स के लिए ऑनलाइन भी फैसिलिटी अवेलेबल है, जिसका बैच भी मंडे से स्टार्ट हो रहा है, अपकमिंग मंडे से। और छः शाम को छः बजे क्लास रहा करेगी उन बच्चों की। ओके, तो आप जिस भी मोड में कंफर्टेबल है, मोस्ट प्रीफर का आपको करना चाहिए ऑफलाइन, लेकिन जिसमें भी आप कंफर्टेबल है उस मोड में बैच ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, पूरा सिलेबस डिटेल में कराया जाएगा ताकि एग्जाम अच्छे तरीके से आप सारी चीज़ें आपको पढ़ी हुई हों पहले से, प्रैक्टिस करें, आप बहुत सारे टेस्ट लगाएं और इस एग्जाम को क्लियर कर लें। ओके, तो इस एग्जाम के सिलेबस में बहुत सारे सब्जेक्ट हैं जिसमें आपके <coughs> नेटवर्क है, ठीक है, इलेक्ट्रिकल के पावर सिस्टम हुआ, मशीन हुआ, और उसके अलावा बहुत सारे जो आपके दूसरे सब्जेक्ट होते हैं, मेजरमेंट हुआ, डिजिटल हुआ, ठीक है, बेस एनालॉग हुआ, थोड़ी सी बेसिक नॉलेज ऑफ प्रोग्रामिंग, जैसे सी के बारे में हल्की बहुत ईजी ईजी से क्वेश्चन किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के बारे में, जनरल कंप्यूटर से रिलेटेड, ये सब पूछे जाते हैं, ठीक है। तो अभी मैं इस लेक्चर में क्या करने जा रहा हूँ आपको, जो इनका भी एग्जाम हुआ था लास्ट ईयर दो हज़ार इक्कीस में पहले एग्जाम हुआ था, तो उस एग्जाम के, ठीक है, उसके क्वेश्चन मैं यहाँ पे डिस्कस करूंगा डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के। ओके, दो सेशन थे, मॉर्निंग सेशन और इवनिंग सेशन, दोनों के डिजिटल के जो क्वेश्चंस थे वो मैं यहाँ पे डिस्कस करने जा रहा हूँ। ओके, आपको आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ओके, तो आप देख सकते हैं, सबसे पहले मॉर्निंग सेशन की बात करते हैं। तो पहला क्वेश्चन ये आपके सामने है, गिवन सिंबल is of, ये सिंबल किसका है, कौन से लॉजिक गेट का ये सिंबल है। तो देखते ही आप पता कर सकते हो ना, आपको सारे के सारे जो लॉजिक गेट होते हैं, लॉजिक गेट को आपको प्रिपेयर करना है इस एग्जाम के लिए, तो उनके सिंबल, उनकी ट्रुथ टेबल, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। <coughs> क्या कर सकते हैं यहाँ पे, ये जो अब आपका गेट है कौन सा है, एक्सोर गेट है, तो डी ऑप्शन पे आप इजीली टिक कर सकते हैं। कोई कैलकुलेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है, सीधा टिक करना है आपको। अगर आपने पढ़ा हुआ है, पहचान लिया तो सीधा टिक करेंगे, तो आपका कैलकुलेशन इसमें ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं होगा। अब देखो एक बार मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि जो हमारे पास लॉजिक गेट होते हैं उनके सिंबल्स की बात करें तो एक तो ये वाला लॉजिक गेट का सिंबल होता है इस तरीके का, जो आपको याद रखना है। ये किसका सिंबल होता है अगर आप याद कर पाए, ये एंड गेट का सिंबल होता है, ठीक है, किसका, एंड गेट का। ओके, इसमें ए और बी दो इनपुट हैं और इसकी जो आउटपुट होती है y equal to A and B। यहाँ पे एंड ऑपरेशन हम शो करते हैं। ओके, ये हमारा एंड गेट का लॉजिक सिंबल और उसकी आउटपुट एक्सप्रेशन होती है, आपको याद रखनी है। उसी तरीके से दूसरा जो लॉजिक गेट होता है हमारा वो होता है और गेट। अगर हम और गेट को बनाएं तो ये कुछ ऐसे दिखता है हमें, ठीक है, this is or gate. इसमें ए और बी है इनपुट और वाई है आउटपुट, और y equal to A plus B, ठीक है, लॉजिकल, यहाँ पे क्या होता है लॉजिकल एडिशन, ठीक है, प्लस का मतलब लॉजिकल एडिशन होता है ये, ठीक है। तो y equal to A plus B आपको एक्सप्रेशन याद रखनी है और गेट के बारे में। उसके बाद तीसरा जो हमारे पास सर्किट है वो हम यहाँ पे बना सकते हैं, कुछ इस तरीके का दिखता है, ए और ये y, और y equal to क्या होता है, a का कंप्लीमेंट, इसको बोलते हैं not gate और इन्वर्टर। तो तीन बेसिक गेट होते हैं, ये तीन बेसिक गेट आपको याद रखने हैं। <coughs> उसके बाद हमारे पास तीन बेसिक गेट आपको ये सिंबल याद रखने हैं और आउटपुट एक्सप्रेशन याद रखनी है। इनकी ट्रुथ टेबल भी आपको प्रिपेयर कराएंगे क्लास के अंदर, ठीक है। अब अगला क्या है, हमारे पास यूनिवर्सल गेट भी होते हैं, ठीक है। यूनिवर्सल गेट आपने सुने होंगे, तो यूनिवर्सल गेट के ऊपर भी बहुत क्वेश्चन एग्जाम में आते रहते हैं, universal gates. So we have two universal gates. हमारे पास कितने यूनिवर्सल गेट होते हैं, दो यूनिवर्सल गेट होते हैं। कौन कौन से, एक तो होता है नैंड गेट। अगर हम उसके लॉजिक सिंबल की बात करें तो एंड के आगे एक इन्वर्टर लगा देते हैं, ठीक है, तो एंड प्लस not बन जाता है NAND gate. A B input है और वाई इसकी आउटपुट है, और आउटपुट को क्या लिख सकते हैं, ए इंटू बी का कॉम्प्लीमेंट, होल कॉम्प्लीमेंट। सो ये हमारा कौन सा गेट हुआ, नैंड गेट हुआ। ओके, उसकी सिंबल और उसका एक्सप्रेशन मैंने आपको बता दिया, नैंड गेट। ये आपको डायरेक्टली बस एक बार पढ़ के याद रखेंगे आप, एग्जाम में सीधा टिक करना है। उसके बाद दूसरा यूनिवर्सल गेट होता है नोर गेट, ठीक है, वो क्या होता है, और प्लस not. अगर हम एक और गेट बनाएं और उसके आगे एक इन्वर्टर लगा दें तो ये बन जाता है क्या, <coughs> NOR gate, y equal to A plus B का whole complement. This is NOR gate, NAND gate, NOR gate.
ओके, ये दोनों कहलाते हैं यूनिवर्सल गेट। ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता है कि which of the following is a universal gate. तो ये दोनों यूनिवर्सल गेट होते हैं, एक नैंड और एक दूसरा नोर। ओके, उसके अलावा हमारे पास <coughs> दो एक्स्ट्रा गेट होते हैं, कौन कौन से? <coughs> एक तो हमारे पास एक्सोर गेट होता है जो इसमें अभी दिया हुआ था, मैं यहाँ पे बना देता हूं वापस। ये आपका जो सिंबल है ये वाला, ये किसका सिंबल है? एक्सोर गेट का, एक्सक्लूसिव और, ठीक है, एक्सोर, या फिर इसको कई बार हम ई एक्स और भी बोल देते हैं, मतलब एक्सक्लूसिव और। और इसकी जो एक्सप्रेशन होती है y equal to ए, और ये सिंबल हम यूज करते हैं एक्सोर ऑपरेशन के लिए इस तरीके से। और इसको फर्दर हम लिख सकते हैं ए बी का कॉम्प्लीमेंट और प्लस ए बार बी। तो एक्सोर गेट मैंने आपको सिंबल बना के दिखाया है, एक्सप्रेशन आउटपुट वाली भी याद रखनी है, या तो आपसे गेट का सिंबल पूछ सकते हैं या वो एक्सप्रेशन भी पूछ सकते हैं। ओके, तो एक्सोर गेट। और उसके बाद एक लास्ट में हमारे पास होता है XNOR, exclusive NOR gate, XNOR, जो इसका कॉम्प्लीमेंट ही होता है एक तरीके से, ठीक है। तो जो हमारे पास ये एक्सोर गेट हमने बनाया है अभी, अगर इसके आगे एक इन्वर्टर लगा दें, नोट गेट लगा दें यहाँ पे, तो ये क्या बन गया? एक्सनोर बन गया, ठीक है, ए बी। और इसकी जो आउटपुट होती है वाई इक्वल टू, उसके लिए हम एक सिंबल यूज करते हैं सर्किल के अंदर डॉट लगा के, ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं इसको, या फिर हम क्या कर सकते हैं इक्वल टू, ये क्या है, ये इसका कॉम्प्लीमेंट तो है, तो ए एक्सोर बी का होल कॉम्प्लीमेंट भी लिख सकते हैं इसको, या इसको A B plus A bar B bar, ये इसकी एक्सप्रेशन आपको याद रखनी है। ओके, तो एक क्वेश्चन तो इस तरीके का बन ही सकता है जो लॉजिक गेट के सिंबल्स के ऊपर या लॉजिक गेट की आउटपुट एक्सप्रेशन के ऊपर होगा। ओके, I hope आपको समझ में आया। अब क्लास के अंदर हम इसको सबको डिटेल में पढ़ेंगे, सारे लॉजिक गेट के बारे में समझेंगे, <coughs> इनकी ट्रुथ टेबल समझेंगे, इनके इलेक्ट्रिकल इक्विवेलेंट सर्किट समझेंगे, तो बहुत सारी चीजें हैं जो हम क्लास में रेगुलर डिस्कस करेंगे। ओके, अब हम आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो जो भी नए नए ज्वाइन किए हैं इस वीडियो को देख रहे हैं, फिर से मैं आपको बता देता हूं स्टूडेंट्स, मंडे से pspcl के लिए बैच स्टार्ट हो रहा है Engineers Career Point Yourpedia के चंडीगढ़ सेंटर पे। ओके, सुबह ग्यारह बजे ऑफलाइन क्लासेस स्टार्ट होंगी और ऑनलाइन बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लासेस के लिए शाम को छह बजे बैच स्टार्ट होगा। ओके, कोई भी क्वेरी है आप Engineers Career Point के या योरपीडिया के वेबसाइट पे जो एग्जीक्यूटिव्स के नंबर दिए रहते हैं उन पे आप कॉल करके डिस्कस कर सकते हैं। ठीक है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, उससे आप इंक्वायरी कर सकते हैं। Okay, now let us see our next question. अब देखो दूसरा क्वेश्चन ये दिया हुआ है Decimal equivalent of this. Okay, हमें क्या करना है, एक बाइनरी नंबर दिया हुआ है, उन्होंने बाइनरी नंबर दिया हुआ है, उसका क्या निकालना है, डेसिमल इक्विवेलेंट। ओके, तो बाइनरी टू डेसिमल कन्वर्जन। अब देखो क्लास के अंदर ना पूरा नंबर सिस्टम को हम डिटेल में पढ़ाएंगे आपको और सारे कन्वर्जन हम सिखाएंगे। ओके, जैसे आप डेसिमल से बाइनरी, डेसिमल से ऑक्टल, डेसिमल से किसी भी बेस में कन्वर्ट करना चाहते हो या किसी भी बेस से डेसिमल में कन्वर्ट करना चाहते हो, ये सारी चीजें डिटेल में होंगी क्लास के अंदर। ओके, अभी मैं आपको इस क्वेश्चन का अगर आंसर की बात करूं <clears throat> तो हम देखो क्या कर सकते हैं। आप ये याद रखना कि अगर सारे इनपुट वन है ना किसी बाइनरी नंबर में, अगर सारे वन है, जैसे ये है वन वन, उस केस में जो डेसिमल इक्विवेलेंट होगा वो होगा टू की पावर टू माइनस वन। अगर तीनों वन है तो टू की पावर थ्री माइनस वन, अगर चार वन है टू की पावर फोर माइनस वन, ठीक है ना। अगर पांच है तो टू की पावर फाइव माइनस वन, ठीक। इसमें कितने हैं, दो, चार और छह, छह वन है, तो इसका आंसर क्या होगा, इसका डेसिमल इक्विवेलेंट क्या होगा, टू की power six minus one, so equal to two की पावर सिक्स क्या होता है, sixty four minus one, sixty three आपका आंसर आ जाएगा। तो एक तो ये तरीका आपको याद रखना, फुल स्केल के केस में जब सारी इनपुट हाई होती है तो डेसिमल इक्विवेलेंट सीधा निकाल सकते हैं टू की पावर एन और माइनस वन से। ओके, और दूसरा मेथड है हमारे पास डेसिमल को बाइनरी, उसमें बाइनरी को डेसिमल में कन्वर्ट करने का, तो वो मेथड भी हम डिस्कस कर सकते हैं। अगर मैं एक दूसरा एग्जाम्पल लूं कोई और, जैसे मान लिया वन जीरो वन वन ये है। अब आपको क्या करना है, इस बाइनरी नंबर को, ये एक बाइनरी नंबर है, ठीक है, इसको आप चेंज करना चाहते हो किसमें, डेसिमल में, इसका डेसिमल इक्विवेलेंट निकालना चाहते हो, क्या करोगे, सबसे राइट में जो बिट है इसके ऊपर टू की पावर्स में वेट लिखो, ठीक है, बाइनरी में है तो वेट क्या लिखेंगे, टू की पावर्स में लिखेंगे इनके, टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, ठीक। तो इक्वल टू, अब ये जो डिजिट है इसको इसके वेट से मल्टीप्लाई कर देंगे, पोजिशनल वेट बोलते हैं इनको, ठीक है। तो वन इंटू टू की power three plus zero into two की power two plus one into two की पावर वन और प्लस वन इंटू टू की power zero equal to two की power three eight into one eight होता है, प्लस ये जीरो है, प्लस ये टू है और प्लस टू की पावर जीरो वन होता है तो वन, तो ये कितना हो गया इलेवन। तो इस मेथड से किसी भी बाइनरी नंबर को डेसिमल में कन्वर्ट कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे तो मैंने सिर्फ इसका आंसर दिया, आपको रिलेटेड कंसेप्ट बताया, लेकिन जब क्लास में करेंगे तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स हम डिस्कस करते हैं और सारे वैरायटी ऑफ कन्वर्जेंस को हम डिस्कस क्लास के अंदर करते हैं। नंबर सिस्टम इंपॉर्टेंट होता है, एक क्वेश्चन नंबर सिस्टम का जरूर आता है इस एग्जाम में, तो नंबर सिस्टम को अच्छे तरीके से कवर किया जाता है और ईजी है, ठीक है, ईजी तरीके से आपको पढ़ाया जाएगा। Now let us see our next question. अगला क्वेश्चन क्या है हमारे पास? ओके, तो यहाँ पे क्या करना है, दो बाइनरी नंबर दिए हुए हैं, इनको करना है ऐड, ओके, बाइनरी एडिशन। तो क्लास के अंदर जब हम पढ़ाते हैं बच्चों को तो उसमें देखो दोनों तरीके के हम कवर करते हैं। एक तो अनसाइंड बाइनरी एडिशन होता है, एक साइंड होता है, दोनों कवर किए जाते हैं, ठीक है। साइंड रिप्रेजेंटेशन भी हम पढ़ाएंगे क्लास के अंदर, वहां से भी क्वेश्चन बन सकते हैं। तो अभी तो सिंपल एडिशन होता है हमारे पास। क्या हमें याद रखना है कि अगर हम जीरो को जीरो में ऐड करते हैं तो आपको पता है जीरो, ठीक है, zero plus zero equal to zero, zero plus one equal to one, one plus zero equal to one, ठीक है, और one plus one equal to zero with carry one, zero with carry one, और one plus one plus one equal to one with carry one. तो ये हम तरीका याद कर लेते हैं, इससे हम एडिशन डायरेक्टली कर लेते हैं। लेकिन क्लास के अंदर मैं आपको अलग अलग बेसिस में डायरेक्ट ऐड करने की ट्रिक भी समझाऊंगा, ठीक है। जब क्लास करेंगे तो वहां पे ट्रिक्स होती हैं कुछ, जैसे दो नंबर बेस नाइन में है, उनको ऐड करके बेस नाइन का ही रिजल्ट चाहिए हमें, मान लिया, तो इजीली हम उसको कर सकते हैं। बेस सिक्स में दो नंबर्स हैं, ऐड करके बेस सिक्स में ही रिजल्टेंट चाहिए, तो ये सारी ट्रिक्स हम क्लास के अंदर डिस्कस करते हैं, ओके। अभी क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को अगर हम सोल्व करें, <coughs> एक नंबर है वन जीरो वन जीरो और दूसरा है वन वन जीरो वन, इनको ऐड करेंगे तो दोनों में बराबर बिट्स हैं, ठीक है। यहां से शुरू करेंगे, zero plus one one, one plus zero one, zero plus one one और one plus one zero with carry one. तो ये हमारा आंसर आया। लेकिन ऑप्शंस में क्या दिया हुआ है कि सभी में जीरो स्टार्टिंग में दे रखा है, तो इस नंबर में अगर स्टार्टिंग में जीरो लगा दें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। <clears throat> ये अनसाइंड नंबर है, जीरो लगाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा इस पे। तो अब कौन सा ऑप्शन मैच करेगा, zero one zero triple one, तो zero one zero triple one, तो ए ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा, ओके। तो ऐसी बहुत सारी छोटी छोटी ट्रिक्स होती हैं जो हमें समझनी है। जैसे बच्चे कंफ्यूज हो सकते हैं कि भाई ये इसमें तो पांच पांच ही डिजिट आ रही है, जबकि इसमें तो छह दे रखा है, कहीं क्वेश्चन गलत तो नहीं है। ऐसा नहीं है, केवल एक बिट बढ़ा दी है, तो बिट बढ़ा सकते हैं, जीरो को लेफ्ट में कॉपी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Now come to next question, find the decimal equivalent of twenty seven in octal number system. देखो सत्ताईस ऑक्टल में है और उसको आपको कन्वर्ट करना है डेसिमल में, ठीक है, ऑक्टल टू डेसिमल कन्वर्जन है ये। तो क्या कर सकते हैं ऑक्टल से डेसिमल में कन्वर्जन के लिए, हमारे पास सत्ताईस एक नंबर है जो ऑक्टल मतलब बेस एट में है, और हम चाहते हैं इसको किस में कन्वर्ट करना, बेस टेन में।
तो किसी भी बेस से बेस टेन में कन्वर्ट करने के लिए हम एक रूल फॉलो करते हैं कि उसके बेस को, जिस नंबर को कन्वर्ट करना है उसके बेस को यूज करते हैं। बेस एट है ना, तो यहां से हम शुरू करेंगे, एट की पावर जीरो, एट की पावर वन, ऐसे बढ़ाते चले जाएंगे। इसको बोलेंगे पोजिशनल वेट्स। हम हर एक डिजिट का पोजिशनल वेट लिख देंगे ऐसे। अगर यहाँ पे नाइन होता तो नाइन की पावर जीरो, नाइन की पावर वन कर देते। अगर यहाँ थ्री होता, मान मान ले इलेवन होता, ठीक है, तो इलेवन की पावर जीरो, इलेवन की पावर वन कर देते। ये तरीका है। अब क्या करेंगे, इस वेट को इसकी डिजिट से मल्टीप्लाई करेंगे। So two multiplied by eight to the power one plus seven multiplied by eight to the power zero equal to sixteen plus seven twenty three. So decimal equivalent क्या होगा, twenty three. Okay, now let us see next question, full form of RAM. तो इसमें से क्या है रैम की फुल फॉर्म? तो आप सभी को याद होगा तो याद रहता है, रैम होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। ओके, तो इसका आंसर क्या आएगा, बी आएगा। तो इस तरीके की कोई ना कोई फुल फॉर्म भी आपसे पूछी जाती है। अब देखो यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा गया, तो मैंने कुछ इंपॉर्टेंट जो मेमोरीज होती हैं उनकी फुल फॉर्म यहाँ पे लिख दी है, ठीक है ना। जैसे ROM read only memory, D RAM dynamic random access memory, S RAM मतलब static random access memory, P L A मतलब programming logic array, programmable logic array, programmable array logic, या ई पी रोम, ये कुछ नहीं है यहाँ पे, ठीक है, ई पी रोम ये तो erasable programmable read only memory, या E E P ROM electrically erasable programmable read only memory. <coughs> ये इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म्स हैं। तो ऐसी बहुत सारी फुल फॉर्म क्लास के अंदर आपको लिखवाई जाएंगी जहां से क्वेश्चन बन सकते हैं। ओके, अब हम बात करते हैं आफ्टरनून सेशन की। अभी जो हमने क्वेश्चन डिस्कस किए ये थे मॉर्निंग सेशन के, अब हम आफ्टरनून सेशन के क्वेश्चन देखते हैं। The output of a two input AND gate will be high when. So देखो टू इनपुट एंड गेट की आउटपुट हाई कब होती है, मतलब आपको जितने भी लॉजिक गेट है उनके सिंबल, उनकी एक्सप्रेशन आउटपुट की और उनकी ट्रुथ टेबल पता होनी चाहिए। ट्रुथ टेबल के ऊपर क्वेश्चन है ये। अगर हम एंड गेट की ट्रुथ टेबल की बात करें, ठीक है, ए बी और Y equal to A and B, ये है मान लिया, तो zero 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 one one zero one one ये इनपुट है। तो एंड ऑपरेशन करने पे zero into zero zero, zero into one zero, one into zero zero और वन इंटू वन वन, ये इसकी ट्रुथ टेबल होती है एंड गेट की। सो आउटपुट वन कब हो रही है, हाई का मतलब वन, आउटपुट हाई कब हो रही है, जब दोनों इनपुट हाई हैं, ठीक है, कौन सा ऑप्शन होगा, so both the inputs will be high, तो डी ऑप्शन पे हम टिक करेंगे यहाँ पे एग्जाम में। ओके, सो ऐसे सारे गेट की ट्रुथ टेबल आपको याद करनी है जो क्लास के अंदर करवाई जाएगी। Okay, now let us see next question.
<coughs> देखो बहुत ही बेसिक लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है ना। हम क्लास में इस इस सारे बेसिक लेवल को तो कवर करते ही हैं, साथ में थोड़ा सा इससे और ऊपर जाएंगे ताकि आपकी कोई भी पॉसिबल क्वेश्चन वहां पे छूटे ना। Okay, so A plus B का कॉम्प्लीमेंट जो है वो किसकी एक्सप्रेशन है? अभी थोड़ी देर पहले मैंने सारे लिखवाए हैं ना आपको, आउटपुट एक्सप्रेशन स्टार्टिंग के क्वेश्चन में लिखवाए थे। तो A plus B और गेट होता है, उसका कॉम्प्लीमेंट होता है नोर गेट, तो डी आंसर आ जाएगा आपका। ओके, सिंपल क्वेश्चन है। <coughs> या इसमें डिमोर्गन लगा के अगर कोई और क्वेश्चन बनाना हो तो और भी बन सकते हैं। Now let us see next question, simplification. तो सिंप्लीफिकेशन के ऊपर भी क्वेश्चन बहुत सारे हम डिस्कस करते हैं क्लास के अंदर, अलग अलग तरीके की प्रॉब्लम्स हम बच्चों को देते हैं और समझाते हैं कि कैसे इनको सिंप्लीफाई करना है, ठीक है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन को अगर आप सिंप्लीफाई करना चाहते हैं तो क्या कर सकते हैं? सिंप्लीफिकेशन का मतलब है मिनिमम करना, इसको जितना छोटा कर सकते हैं ताकि लॉजिक गेट की रिक्वायरमेंट हमारी कम से कम हो। ओके, तो इसमें क्या कर सकते हैं, देखो हमें इसमें A B plus A B है, हमें याद रखना है कि अगर कोई भी बुलियन वेरिएबल पी है तो P plus P equal to P होता है। किसी भी बुलियन वेरिएबल के लिए P plus P equal to क्या होता है, P होता है। तो A B plus A B को ए बी लिख सकते हैं, ठीक है। A B plus A B equal to क्या लिखा जाता है, ए बी, ठीक है। टू ए बी नहीं लिखना इसको, ये अर्थमेटिक नहीं है, बुलियन है। बुलियन में A B plus A B मतलब ए बी, बुलियन अलजेब्रा है ये, राइट। अब <clears throat> हमें पता है वन प्लस समथिंग, ठीक है, one plus something is equal to one होता है। वन के आगे प्लस में कोई भी बुलियन एक्सप्रेशन लिखेंगे हम तो वो क्या होता है, वन होता है, ये हमें याद रखना है, ठीक है। अब इसमें हम क्या कर सकते हैं, देखो पहली ए बी और ए बी को तो ए बी लिख दिया हमने यहाँ पे, A B plus A C plus, हमने यहां से बी कॉमन ले लिया तो ये बचा वन प्लस सी, ठीक है, equal to A B plus A C plus, अब वन प्लस सी तो वन हो जाएगा और वन इंटू बी बी हो जाएगा, <clears throat> ठीक है। अब यहां से बी और ये वाला बी कॉमन ले लो इन दोनों से, so equal to B common लिया तो ए प्लस वन और plus A C equal to, अब ये ए प्लस वन तो वन हो गया और वन इंटू बी बी हो गया, तो क्या बचा finally B plus A C. तो ये हमने मिनिमम कर दिया, इससे फर्दर इसको रिड्यूस नहीं कर सकते। तो आंसर के हिसाब से देखें तो ए ऑप्शन आपका मैच कर जाएगा। ओके, तो इस तरीके के सिंप्लीफिकेशन के ऊपर क्वेश्चन आएंगे एग्जाम में, इसकी प्रैक्टिस आपको करनी है, जो क्लास के अंदर भी हम लोग बहुत कराते हैं। अब अगला क्वेश्चन क्या है, देखो, following circuit is the representation of gate using NAND gate. <coughs> ये कौन सा गेट है, ये हमने नैंड गेट से बनाए हैं, देखिए एक सर्किट बनाया है नैंड गेट से। ये पूरा सर्किट किस लॉजिक गेट को रिप्रेजेंट कर रहा है?
तो आपको क्या बताना है आंसर इसमें? देखो नैंड गेट है ना ये वाला, और ये क्या है, दोनों इनपुट को आपस में कनेक्ट कर दिया, तो ये तो इन्वर्टर बन गया, नैंड इन्वर्टर बन गया। इन्वर्टर क्या करेगा, इसको इन्वर्ट कर देगा। यहां से हमें मिला ए बी का बार ये वाला, और उसको इन्वर्ट कर दिया इन्वर्टर ने, तो क्या बन गया, ए बी। ओके, तो फाइनली कौन सा गेट है, ए बी मतलब एंड गेट हो गया। नैंड का कंप्लीमेंट क्या होता है, एंड होता है। ओके, now <coughs> binary से डेसिमल में कन्वर्ट करना, देखो मॉर्निंग सेशन में भी क्वेश्चन थे इसके ऊपर, इवनिंग में भी है, तो मतलब इंपॉर्टेंट है ये कन्वर्जन जो है आपका, ठीक है। तो क्या कर सकते हैं, किसी बाइनरी नंबर को डेसिमल में कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम लिखेंगे one zero one zero one zero one zero, तो टू की पावर से स्टार्ट करेंगे जीरो से, क्योंकि बाइनरी नंबर है, ठीक है। टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर, टू की पावर फाइव, टू की पावर सिक्स, टू की पावर सेवन। एक चीज और याद रखना, टू की पावर्स की जो वैल्यूज होती है वो आप याद रखना, क्लास के अंदर भी आपको याद कराई जाती है, आपको खुद भी याद रखनी है, काफी हेल्प करती है, ठीक है, डिजिटल में। सो ये क्या है, one multiplied by this, so one twenty eight, ठीक है, ट्वेंटी, क्योंकि टू की पावर सेवन होता है one twenty eight, plus zero into this zero, ये जीरो हो गया, plus this thirty two, plus zero, plus eight, plus zero, plus two, ठीक है, ये हमें टोटल ऐड करना है। तो थर्टी टू और eight forty two, forty two, so one twenty eight plus forty two, so equal to one seventy. So options के हिसाब से अगर देखें तो डी ऑप्शन आपका मैच कर रहा है। ओके, सो ये मैंने सारे क्वेश्चंस बता दिए आपको जो डिजिटल के हैं, ओके, दोनों सेशन में, मॉर्निंग में और इवनिंग में। तो फोर से मतलब चार क्वेश्चन से लेके सात आठ क्वेश्चन तक आपके जाते हैं डिजिटल के अंदर से, और इजी क्वेश्चन हैं, आपकी रैंक बढ़ाने में हेल्प करते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे फाइट नेक टू नेक होगी, एक एक नंबर इंपॉर्टेंट है, आप किसी भी सब्जेक्ट को लाइटली नहीं ले सकते, क्योंकि आपके कोर सब्जेक्ट तो पढ़ने ही है, लेकिन जो दूसरे सब्जेक्ट हैं उनको बिल्कुल भी लाइटली नहीं लेना है, क्योंकि नंबर की सबकी वैल्यू बराबर है, चाहे वो मशीन का हो, चाहे डिजिटल का हो, चाहे नेटवर्क का हो, एक क्वेश्चन एक नंबर का है मान लिया तो सबके बराबर है। ओके, तो आपको सभी टॉपिक्स को ध्यान से पढ़ना है, और ये सब्जेक्ट तो ईजी है, ईजी क्वेश्चंस आते हैं, तो इसको स्किप नहीं करना, क्योंकि कोई दूसरा कर लेगा वो पूरा कर ले कर करके आ जाएगा, आप छोड़ के आ जाओगे अगर आप लापरवाही करोगे तो। ओके, तो बच्चों अच्छी अपॉर्चुनिटी है, जेई बनना सभी का इलेक्ट्रिकल इंजीनियर का ड्रीम होता है कि एक बार इलेक्ट्रिकल बैकग्राउंड के जो भी बच्चे होते हैं कि जेई बने, एई बने, ठीक है, तो अच्छी अपॉर्चुनिटी है, इसको हाथ से मत जाने दो, इसके लिए सीरियसली प्रिपेयर करो। ओके, और जो प्रिपरेशन करना चाहते हैं चंडीगढ़ में वो ऑफलाइन आ सकते हैं, ऑनलाइन के लिए आप योरपीडिया के ऑनलाइन या ई सी पी और योरपीडिया का जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है उसके थ्रू भी क्लासेस कर सकते हैं। Okay, thank you.